Hello friend, पिछली वीडियोस में हम लोग काफ़ी कुछ selection के बारे में सीख चुके हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अपने selection को सेव किस तरह से कर सकते हैं और बाद में आप उसी को किस तरह से यूज कर सकते हैं। selection सेव करना बहुत ही ज़रूरी है। कई बार क्या होता है कि आप बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड selection बनाते हैं, लाइक आपको दस मिनट पंद्रह मिनट और भी इससे ज़्यादा लग जाते हैं। अगर आप उसको दोबारा से बनाते हैं तो फिर से आपको उतना ही टाइम लगता है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उस selection को सेव कर देते हैं और अगर हमें जब भी दोबारा जरूरत पड़ती है तो उसको यूज कर लेते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर एक लेडी है, इसका मैं एक selection बना लेता हूँ। मैग्नेटिक लेसो टूल से एक रफली selection बना लेता हूँ। ओके, जल्दी से, और या ये कंप्लीट हो चुका है। और अब इस selection को मुझे सेव करना है और सेव करने के बाद मैं वापस से किस तरह से यूज करता हूँ ये भी आपको बताऊंगा। तो आपको सिलेक्ट में आना है और सिलेक्ट में आने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है save selection. तो save selection पर करना है। जैसे ही आप save selection पर करेंगे तो यहाँ पर आपको पूछ रहा है कि आप selection का नाम क्या देना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ लेडी और इसको मैं कर देता हूँ सेव। तो ये selection मेरा सेव हो चुका है। अब अगर जैसे मैं कंट्रोल डी करता हूँ, ये डी सिलेक्ट हो चुका है। अब मुझे वापस से वही selection चाहिए, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सिलेक्ट में जाऊँगा और यहाँ पर आपको मिल जाता है लोड selection. जैसे ही आप लोड selection पर करेंगे क्लिक तो यहाँ पर आपको चैनल दिख जाता है लेडी, जो लेडी के नाम से हमने बनाया था। और अगर करें तो यहाँ पर एक्चुअली हम लोगों ने अभी एक ही selection बनाया तो यहाँ पर लेडी अकेला दिख रहा है। अगर हम लोग एक आध और selection बनाते तो वो भी सेम दिखता। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और दिख रहा है इन्वर्ट। इन्वर्ट मतलब क्या होता है मैं आपको पहले बता चुका हूँ। ये लेडी का जो है इसको सिलेक्ट ना करके इसका जस्ट अपोजिट कर दे। पहले तो मैं इसी को लेडी को ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये लेडी सिलेक्ट हो चुकी है। और इन्वर्ट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। लोड selection पर आएंगे और अगर मैं इन्वर्ट कर देता हूँ और then okay करेंगे तो अभी लेडीज सिलेक्ट हुई थी, लेकिन अब ये पीछे का एरिया सिलेक्ट हुआ है, ये सिलेक्ट हुआ है और ये सिलेक्ट हुआ है। और जब भी आपको कंफ्यूजन हो कि आप कौन सा एरिया सेलेक्ट हुआ है तो आप यहाँ पर क्विक मास्क करके जरूर देख लीजिए करेगा। तो जो जो आपको हाईलाइटेड दिख रहा है वो सिलेक्ट है और जो आपको रेड कलर से इस तरह से दिख रहा है ये सिलेक्ट नहीं है। इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, डबल क्लिक करेंगे then यहाँ से आप डबल क्लिक करके कलर भी कोई भी चेंज कर सकते हैं और अपेसिटी आप इसकी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखो ये selection सेव हो गया है। तो एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ, अभी जो हम लोगों ने selection बनाए हैं, मैं कंट्रोल डी कर देता हूँ, मैं इसको डी सेलेक्ट कर देता हूँ। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, अभी जो हम लोगों ने selection बनाया है ये selection केवल केवल अभी तक रहेगा, अभी जो मैं काम कर रहा हूँ। और आप चाहते हैं कि ये आगे भी काम करे तो आपको क्या करना होगा, ये जो जिस photoshop में मैं काम कर रहा हूँ इसको पहले आपको सेव करना होगा। तो मैं इसको सेव कर देता हूँ, डेस्कटॉप पर ही कर देते हैं और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लेडी।
और इसको मैं कर देता हूँ सेव। तो सेव होने के बाद अगर मैं photoshop को क्लोज कर देता हूं और अभी मैं दोबारा से इस लेडी की इमेज को ओपन करूंगा तो ओपन करने के बाद हमारा जो selection है वो selection वापस से बना रहेगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान देना है, जब भी आप अपने selection को चाहते हैं तो आपको इस फोटो को भी सेव करना होगा, क्योंकि जिस पे मैं काम कर रहा हूँ अगर आप इसी को सेव नहीं करेंगे तो आपको selection कहाँ से मिलेगा। और अभी अगर मैं सिलेक्ट पर जाऊँ, लोड selection पर, और यहाँ पर मुझे वापस से मिल जाता है लेडी का, then okay करेंगे तो ये selection मेरा वापस मुझे मिल चुका है। तो इस तरह से आप अपना selection बना सकते हैं और बाद में आप अगर उसको यूज करना चाहें तो बाद में यूज कर सकते हैं, लेकिन आप उस फाइल को सेव जरूर कर दें जब भी आपको अगर दोबारा से उसको यूज करना है। ओके, तो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।